हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Navdeep Goyal, Navdeep hair clinic Panipat से M B B S D N B. आज हमारे पास पेशेंट्स हैं जिनका हमने ट्रांसप्लांट किया है। ये रहने वाले उत्तर प्रदेश के हैं,
हाँ, उत्तर प्रदेश कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट।
कुशीनगर के हैं, लेकिन अभी डायरेक्ट हमारे पास Saudi Arabia जेदा से आए हैं।
हाँ।
अभी एयरपोर्ट से डायरेक्ट वहीं से आए हैं। इनका थोड़ा सा एक्सचेंज का भी प्रॉब्लम हो गया था, फॉरेक्स एक्सचेंज का भी प्रॉब्लम हुआ था थोड़ा सा इनका, वो कर नहीं पाए थे क्योंकि डायरेक्ट एयरपोर्ट से यहीं पे आए थे ये।
हम्म।
चलिए जस्ट हम इनसे बात करेंगे कि एक्सपीरियंस कैसा रहा इनका आज।
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। मुझे तो बहुत शुरू में कुछ लगा था कि मतलब थोड़ा बहुत वो होगा, लेकिन इतना आसानी से हो गया, मैं सोच नहीं सकता हूँ। मतलब बहुत मुझे आराम महसूस हुआ ट्रांसप्लांट के प्रति, मुझे बहुत अच्छा महसूस हुआ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मतलब ट्रांसप्लांट बहुत बढ़िया से हो गया है। एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा।
आज हमने इनका फ्रंट पोर्शन, ये फ्रंट हेयर लाइन और ये क्राउन एरिया, ये दोनों पोर्शन किए हैं। बीच में इनके थोड़े बाल हैं, उसके लिए लोग मेडिसिन यूज़ करेंगे। जब तक रुक सकते हैं तब तक इनको मेडिसिन से रोक के रखेंगे। जब ये चले जाएंगे तो फिर वो दोबारा करवाना रहेगा। इनका ये फ्रंट हेयर लाइन हुआ है और ये क्राउन एरिया हुआ है। इसके लिए इनका डोनर एरिया वीक था तो हमने डोनर एरिया पे इसका back of Head लिया है। सिर के पीछे से बाल निकाले गए हैं और एक और ऊपर करके दिखाइए, और ये दाढ़ी से बाल निकाले गए हैं। तो Beard का एक्सट्रैक्शन किया गया है और back of Head का डोनर एरिया लिया गया है। ये दो डोनर एरिया इनके लिए गए हैं। और आज अराउंड दोपहर में इनका काम शुरू किया था अप्रोक्सीमेटली बारह बजे के आसपास, और अराउंड सिक्स ओ क्लॉक के आसपास इनका ख़त्म हुआ है। Approximately six hours, six seven hours आपके लगे हैं अप्रॉक्सीमेटली,
हाँ, सिक्स सेवन हॉर्स लगे हैं। हाँ हाँ।
सिक्स सेवन आवर्स। और हमारा जो इसमें खर्चा रहा है ये वेरी करता है, आपका खर्चा इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, कोई फिक्स नहीं है हमारा खर्चा किसी के लिए भी। इनके लिए जो आज की डेट में हमारा खर्चा रहा है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड रहा है,
फोर्टी फाइव थाउजेंड रहा है। हाँ।
पैंतालीस हज़ार, फोर्टी फाइव थाउजेंड हमारा खर्चा रहा है। और, आ, और कुछ पूछना चाहें आप?
अ, नहीं, मुझे मतलब यही शुरू में मुझे लग रहा था कि मतलब थोड़ा मतलब आदमी सुनता है तो ऐसा लगता है कि डर लग रहा था, लेकिन जिस हिसाब से हुआ ट्रांसप्लांट बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है।
डरता है, हाँ,
मैं तो बस यही कहना चाहूँगा कि मतलब अगर किसी को ट्रांसप्लांट कराना है तो सब यहाँ पे आएँ, संपर्क करें डॉक्टर नवदीप गोयल से और यहाँ से कराएँ। बहुत मतलब स्टाफ जो है यहाँ पे वो लोग भी इतने आसान अच्छे से मतलब काम कर रहे हैं कि हम हम सोच नहीं सकते हैं। <laughs> ऐसा मतलब स्टाफ तो मैं पहली बार देखा हूँ। <laughs> सही बता रहा हूँ।
बहुत अच्छे। और जो भी काम रहता है, मेन काम इसमें ट्रांसप्लांट में रहता है बाल निकालना और छेद बनाना। ये सारा काम हमारे हॉस्पिटल में मैं खुद करता हूँ।
हाँ, ये डॉक्टर साहब खुद किए हैं अपने हाथों से।
सिर्फ ग्राफ्ट निकले रहेंगे, छेद बने रहेंगे, डालने का काम स्टाफ का रहता है। तो आप कहीं भी कराएं, आप इस बात को ध्यान में रखें कि सारा काम निकालना और छेद बनाना दोनों के दोनों काम सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइड डॉक्टर, जो कम से कम एमबीबीएस तो होना ही चाहिए, झोला छाप नहीं, कम से कम एमबीबीएस तो होना ही चाहिए। सही कह रहा हूँ?
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल होना चाहिए एमबीबीएस।
आप इतना फीस दे रहे हैं तो आप किसी पर्पज़ के लिए दे रहे हैं, आप ऐसे ही फीस नहीं दे रहे हैं, ठीक है ना?
हाँ बिल्कुल, तब क्या, बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत सारे लोग ऐसा अपना फ़ोटो भेजते हैं कि सर ये देखो मैंने वहाँ कराया था, ऐसा हो गया वैसा हो गया, क्या जवाब दें यार उसको यार, कुछ बोल नहीं सकते हैं उसमें ना फिर।
हाँ हाँ, सही बात है। मैंने मैंने वीडियो बहुत वीडियो देखा, मैंने यूट्यूब पे बहुत डॉक्टर लोग का वीडियो देखा और आपका भी वीडियो देखा, तो मतलब मुझे समझ में आया बहुत कुछ कि आपके पास जो एरिया के हिसाब से होते हैं वो चीज़ भी मुझे बहुत अच्छा लगा। अब और सस्ता भी आपके पास हुआ है, देखा जाए तो मतलब और जगह से बहुत सस्ता आपके पास हुआ है। आ, बहुत अच्छा लगा मुझे, मुझे कम पैसे में हो भी गया मेरा ट्रांसप्लांट और <laughs> मुझे आसानी से भी मतलब आ, कोई दिक्कत भी नहीं हुआ। तो इससे बेहतर क्या चाहिए, हर आदमी यही सोचता है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए मैं तो इसको सस्ता नहीं कहूँगा, लेकिन अच्छा ज़रूर है। देखो सिंपल सी बात है, सस्ता तो मैं नहीं बोलूँगा।
मेरे लिए तो मेरे लिए तो सस्ता है भाई, मैं जिस हिसाब से मैं देखा हूँ मतलब और ट्रांसप्लांट लोग कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन क्वालिटी वाइज मतलब पूरे इस बात का पूरा गारंटी है कि कोई भी doctor qualified MBBS MD doctor इस रेट में इसको कर नहीं सकता है।
हम्म, हम्म,
जो करेगा इसने में जैसे कम में इसके आसपास भी करेगा तो सब टेक्नीशियन वाले हैं।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
मैंने मैंने सब देखा है, लोग बोलते हैं सर डॉक्टर आया था वो घूम के चला गया वहाँ से, वो चक्कर काट रहा था वहाँ पर।
नहीं, फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड में आपने आगे का भी किया और पीछे का भी किया, प्लस मेरा बीएड भी आप निकाले फोर्टी फाइव थाउजेंड में, ये सब कुछ आपकी है ना, तो ये पैसा ज़्यादा नहीं है देखा जाए तो, मतलब एक अंडर the limit हम बहुत वो है,
हम्म हम्म। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, ये बहुत सस्ता है, अगर मतलब क्वालिफाइड डॉक्टर के हिसाब से देखें तो बहुत सस्ता है, नहीं होगा आपका ये कहीं भी।
बहुत सस्ता है और नहीं हो पाएगा। लेकिन बहुत अच्छा लगा कि मतलब आप लोग इतने सस्ते में सब एडजस्ट करके कर रहे हैं, ये बहुत खुशी है कि मतलब एक आम आदमी भी आके यहाँ करवा सकता है, जो मतलब कम बजट वाला होगा वो आसानी से आ जाएगा और कराएगा।
बिल्कुल।
और हम यही कहना चाहेंगे कि मतलब जो भी दोस्त मेरे भाई हैं वो आके यहाँ पे संपर्क करें नवदीप गोयल से और आसानी से अपना ट्रांसप्लांट करवा लें कम बजट में भी।
Thank you, धन्यवाद।
शुक्रिया।